सरकार ने एक संसदिय समिती को सूचित किया है कि कराची के सीव्यू बीच पर भसे मालवाहग जहाज को बचाने की जिम्मेदारी जहाज के मालिकों और बीमा कमपनी की थी समुद्री मामलों पर सीनेट की स्थाय समिती की बुधवार को यहां बैठक हुई जिसमें पर्यावरन के लिए खत्रा बन चुके जहाज पर एक ब्रीफिंग की गई समुद्री मामलों के मंत्राले के सचिव रिजवान एहमद ने कहा कि हेंग टोंग सत्हतर शंगाई चीन से इस्तानबुल तूर्की जा रहा था और कराची बंदरगाह में प्रवेश नहीं किया यह चालक दल के सदस्यों को बदलने के लिए पाकिस्तानी जलक शेत्र में था उबर्खाबर समुद्र के कारण जहाज ने अपना लंगर खो दिया और यह उथले पानी की ओर दहने लगा श्री एहमद के अनुसार कराची पोर्ट ट्रस्ट को स्थिती के बारे में सूचित किये जाने तक जहाज पहले से ही उथले पानी में था पर्यावरन विशेश गियों ने आशन का व्यक्त की की पोत द्वारा ले जाया जा रहा तेल फैल सकता है संभावित रूप से पर्यावरन को नुक्सान पहुचा सकता है उन्होंने कहा कि जहाज पनामा का जहन्डा फहरा रहा था बैठक में पता चला कि जहाज 17 जुलाई को पाकिस्तान के तट पर आया था जब तक मंत्राले को दूसरा लंगर खोने के बाद पाकिस्तानी जल में लौटने पर जहाज के बहाव के बारे में सूचित किया गया था तब तक इदूल अजहा का पहला दिन था बंदरगाह बंद थे समिती की अध्यक्ष रुबीना खालिद ने समुद्री मामलों के मंत्राले के अध्यकारियों से पूच ताच की कि क्या धार में त्योहारों पर बंदरगाहों को बंद करना एक विश्वव्या पी फिस यसाम अबड्र, अब्गत टुम अलगत लिजनता बर्लमानियत नंगाध सफीन से अभीन, पिप ला-इन से अलिजवभाह सी लिवव्यों कात्श, के राटश, काम्मीन, लिज्वा Notत보, प्यूम्लो है ओिना अेर्ब रोछाए लि effectivementप्राइब अर्बाइग इनल्वात इष tu इनाय। फिन विहात ले प टाक फ्र कया NICK्ज्थ ने उनल आया इनल्वात अफराद ताकम अनीकी क Record. उना उन्मुामा उना नचां उनान इनां पाकिस्तान भाकिस्तान 5ária 7 एंड़ी उलीो इना इंकी औो एतंदे. कान दोली काली कल इ contempt अलाक लेकली वालाव अ bit Bishop शूली ओंप्रा रॉपां अ कान तो फारा घोली गलाम य उना फिन ए ल्स शूरा फ्सोल ए्सा, लॉब दे कलाव ले चले वाय जोली सुरा, लोक युरी जाव्स ए्स कान ओ कन एलाव अबत इ मोऱ्सा झां अी उबान ए कन वार has informed a Cargo Vessel D Committee that salvaging, which ran aground at the Seaview Beach, Karachi, was the responsibility of the ship's owners and the insurance company. The Senate Standing Committee on Maritime Affairs met here on Wednesday for a briefing on the vessel that has become an environmental hazard. Ministry of Maritime Affairs Secretary Rezwan Ahmed said that Heng Tong-77 was going to Istanbul, Turkey, from Shanghai, China, and did not enter the Karachi port. It was in Pakistani waters for change of crew members. The rough sea caused the vessel to lose its anchors and it started drifting towards shallow water. According to Mr. Ahmed, the ship was already in shallow waters by the time the Karachi port trust was informed about the situation. The environmental experts expressed fears that oil being transported by the vessel could spill, potentially damaging the environment. He said the ship was flying a Panama flag. The meeting learned that the ship came on Pakistan's shores on July 17. By the time the Ministry was informed of the drifting of ship on its return to Pakistani waters after it lost the second anchor. It was the first day of Eid al-Azhar and the ports were closed. Committee Chairperson Rubina Khalid inquired from the officials of the Ministry of Maritime Affairs whether closing of the ports on religious festivals was a worldwide practice. But the Maritime Affairs Secretary failed to give a definite answer.